नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं PM बीमा सखी योजना भर्ती के बारे में, जो कि प्रधानमंत्री ने 9 9 दिसंबर 2024 को हरियाणा के पानीपत से इस योजना का शुभारंभ किया है। कोई किस वर्ग की महिलाएँ इस योजना के लिए पा, पात्र हैं, कौन कौन इसमें आवेदन कर सकता है, क्या कोई टारगेट दिया जाएगा, सैलरी कितनी मिलेगी, आवेदन कैसे करना है, A TO Z जानकारी आपको देंगे। जाने बीमा सखी भर्ती से संबंधित पूरी जानकारी, A TO Z जानकारी वीडियो को एंड तक देखिएगा। आपको वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, पर वीडियो में आपको हर एक जानकारी दी जाएगी। एंड अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक करें ताकि आपको हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दी गई है, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको हर एक अपडेट व्हाट्सएप के माध्यम से भी प्राप्त हो सके। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले हमने ये दो पोर्टल ओपन कर लिए हैं। यहाँ पर हमने ये पोर्टल ओपन कर लिया है P I B dot G O V dot in. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने lic की बीमा सखी योजना का शुभारंभ कर दिया है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि टोटल आपको जो जानकारी है पोस्ट की गई थी 9 दिसंबर 2023 की। ये केंद्र सरकार द्वारा जितनी भी पोस्ट होती है वो इसी पोर्टल पर आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर अगर हम बात करें तो श्री मोदी ने दिला है कि पहले भारत की महिलाओं का बीमा नहीं होता था। उन्हें कहा गया था कि आज लाखों महिलाओं को बीमा एजेंट या बीमा सखी बनाने का अभियान शुरू कर दिया गया है। बीमा सखी योजना के तहत 2 लाख महिलाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करने का लक्ष्य रखा गया है। उन्होंने कहा है कि बीमा सखी योजना तहत 10वीं कक्षा पास होने करने वाली लड़कियों को प्रशिक्षित किया जाएगा। अगर आप 10वीं पास है तो इसमें आवेदन कर, कर सकते हैं। दूसरी बात अगर हम बात करें तो यहाँ पर lic एजेंट हर महीने औसत पंद्रह हज़ार रुपये कमाता है। उन्होंने कहा है कि हमारे बीमा सखी हर साल एक लाख पिचहत्तर हज़ार रुपये प्रति अधिक रुपये से अधिक कमाएंगी, जिससे परिवार को अतिरिक्त आय मिलेगी। यानी कि जो बीमा एजेंट है उनको पंद्रह हज़ार रुपये प्रति माह जो वेतन दिया जाएगा, ठीक है। पर जो सखी है, हमारी बीमा सखी है, उनको क्या पेमेंट दी जाएगी वो भी हम आपको दूसरे बताएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अगर हम बात करें तो प्रधानमंत्री ने कहा है कि बीमा सखियों का योगदान पैसे कमाने के अलावा और भी बहुत कुछ होगा। उन्होंने कहा है कि अगर बीमा सखी पैसे कमाने के अलावा उसका बहुत कुछ और भी योगदान होगा, ठीक है, बीमा करना योगदान नहीं रहेगा। उसके बाद उन्होंने कहा है कि भारत के सभी के लिए बीमा ही अंतिम लक्ष्य है। उन्होंने कहा है कि यह सामाजिक सुरक्षा और गरीबी को जड़ से मिटाने के लिए आवश्यक है। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि बीमा सखी सभी के लिए बीमा मिशन के लिए मिशन को मजबूत करेंगी। और यहाँ पर प्रधानमंत्री ने इस बार जोर दिया कि पिछले 10 वर्षों में भारत में ग्रामीण महिलाओं के लिए जो क्रांतिकारी नई नीतियां बनाई है वो नीतिगत फैसले लिए गए हैं। देश भर में 10 करोड़ महिलाएं स्व सहायता समूह से जुड़ी है पिछले एक दशक में, जो कि स्वयं 8 करोड़ रुपए से अधिक की मदद की गई है।
श्री मोदी ने बताया है कि इस बात पर जोर दिया जाएगा, जब कोई व्यक्ति बीमा करवाता है तो उसे बहुत लाभ मिलता है। उन्होंने कहा है कि सरकार प्रधानमंत्री ज्योति बीमा और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना लागू कर रही है। उन्होंने कहा है कि योजना के तहत बहुत कम प्रीमियम पर दो लाख रुपए का बीमा प्रदान किया जाएगा। श्री मोदी ने कहा कि देश के 20 करोड़ से अधिक लोगों को जो कि कभी बीमा के बारे में सोच नहीं सकते, उनका बीमा किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि इन दोनों योजना के तहत अब लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए की दावा राशि दी जा चुकी है। मतलब बीमा सखी योजना के तहत 20 करोड़ रुपए की जो है वो दावा राशि दी जा चुकी है। श्री मोदी ने कहा है कि बीमा सखी देश के कई परिवारों को सामाजिक सुरक्षा कवर प्रदान करेंगी, जो एक पुण्य कार्य होगा। ठीक है, ये तो रहा दोस्तों जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरियाणा के पानीपत से ये योजना का शुभारंभ किया है। अब इसमें ऑनलाइन आवेदन कहाँ से करना है, पूरी प्रोसेस अगर हम आपको बताएँगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए कमेंट करिए अगर आपको ऑनलाइन आवेदन करना है तो हम आपको लाइव ऑनलाइन आवेदन करके बताएँगे, आवेदन नंबर भी आपको बताएँगे, तो कमेंट जरूर करिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो यहाँ पर हमने दूसरा पोर्टल ओपन कर लिया जो कि L I C, L I C dot, L I C India dot L I C L I C India dot in, यहाँ पर हम पोर्टल पर आ चुके हैं। यहाँ पर हम इसे ट्रांसलेट कर लेते हैं हिंदी में। ठीक है, हमने इसको हिंदी ट्रांसलेट कर लिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एल आई भारतीय जीवन बीमा निगम एल आई सी की बीमा सखी की भर्ती महिला करियर एजेंट अभ्यर्थियों के लिए सामान्य निर्देश, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने जो है वो एक नया पेज ओपन हो जाएगा। ठीक है, इस पर आप देख सकते हैं, हम थोड़ा स्क्रॉल डाउन अगर करते हैं तो यहाँ पर अगर आपके न्यूनतम जो अभ्यर्थियों के लिए सामान्य दिशा निर्देश क्या है, एल आई सी बीमा सखी एम सी योजना एक वजीफा योजना है जो कि विशेष रूप से महिलाओं के लिए है, जिसकी वजीफा अवधि तीन वर्ष रहेगी। एमसी योजना के अंतर्गत किसी भी व्यक्ति की नियुक्ति को निगम के कर्मचारी के रूप में वेतनभोगी नियुक्त नहीं किया जाएगा। आवेदन की तिथि पर न्यूनतम आयु 18 वर्ष होनी चाहिए। प्रवेश के समय अधिकतम आयु 70 वर्ष, मतलब 70 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। न्यूनतम योग्यता आपके दसवीं पास होना ही चाहिए। एमसीए द्वारा प्रत्येक वजीफा वर्ष के दौरान पूरे किए जाने वाले कार्य निष्पादक का दंड है, मानदंड है। अगर हम बात करें दोस्तों, आपको बे वजीफा मतलब आपको सैलरी कितनी दी जाएगी, प्रथम वर्ष आपको सात हजार रुपये प्रतिमाह दी जाएगी। पहले साल यानी कि अब 2025 में आपको सात हजार रुपये प्रतिमाह दी जाएगी, 2026 में छह हजार रुपये प्रतिमाह दी जाएगी और 2027 में आपको पाँच हजार रुपये प्रतिमाह जो है वो आपको दी जाएगी। मौजूदा एजेंट को अब इसमें कौन-कौन आवेदन कर सकता है, तो मौजूदा एजेंट, मौजूदा एजेंट या कर्मचारी के रिश्तेदार एमसी के रूप में भर्ती होने के पात्र नहीं होंगे। अगर आपके कोई रिश्तेदार है जो कि कर्मचारी है एलआईसी का या एजेंट है तो आप इसमें पात्र नहीं होंगे। रिश्तेदार में निम्नलिखित पारिवारिक सदस्य शामिल होंगे: पति पत्नी, गोद लिए गए और सौतेले बच्चे सहित अन्य, चाहे आश्रित हो या नहीं, माता पिता, भाई बहन और सगे ससुराल वाले। निगम के सेवानिवृत्त कर्मचारी या पुनर्नियुक्त करने वाले एजेंट इसके लिए पात्र नहीं होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं। उसके बाद अगर मौजूदा एजेंट एमटीएस के रूप में भर्ती के लिए आवेदन नहीं कर सकेंगे, आवेदक के साथ नवीन पासपोर्ट आकार का फोटो अपलोड किया जाना है। जब आप आवेदन करोगे तो आपको पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड करना होगा। आवेदन करते समय आपको निम्नलिखित दस्तावेज की जरूरी है। आयु की स्व सत्यापित प्रति, आपके आयु प्रमाण पत्र, उसके बाद पते के प्रमाण पत्र, पता प्रमाण पत्र, उसके बाद शैक्षणिक योग्यता के प्रमाण पत्र की स्वयं प्रति, यानी कि आपको आयु प्रमाण पत्र में आप दसवीं की मार्कशीट लगा सकते हैं। पते के लिए आप स्थायी निवासी प्रमाण पत्र लगा सकते हो। शैक्षणिक योग्यता में आपको दसवीं की मार्कशीट ही लगाना है। यदि की दी गई जानकारी अधूरी है तो आवेदन अस्वीकार किया जाएगा। अगर आपको ऑनलाइन आवेदन करना है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। क्या आप वाकई में ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हो तो आपको यस कर देना है, ओके कर देना है। जैसे आप ओके करेंगे आपके सामने जो है वो नया पोर्टल ओपन हो जाएगा lic में ऑनलाइन आवेदन करने का। तो ये पूरा फॉर्म आपको भर देना है। अगर आपको फॉर्म भरते नहीं आ रहा तो मैंने जैसे वीडियो को स्टार्टिंग में आपको बोला था कि मैं आपको लाइव बताऊंगा अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करते हो तो। बस तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो लेकर आपके साथ जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। बीमा सखी योजना संबंधित अगर और कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताइएगा और कमेंट ये भी करिएगा कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो लेकर आपके साथ जल्दी मिलेंगे। मध्य प्रदेश की हर एक अपडेट, हर एक जानकारी के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।